हेलो मेरे प्यारे व्यूवर्स आज हम बनाने जा रहे हैं पांपलेट फ्राइड उसके लिए हमने 10 से 15 पांपलेट मचली ये ली है लगबग 1 किलो इसमें हमें ऐसे कट्स लगा लेने हैं दोनों तरफ से बाकी समय हमने पहले से ही लगा लिये हैं अब हम इसमें डालेंगे एक चमच अद्रक और एक चमच लहसन का पेस्ट अब अपने टेस्ट का हिसाब से नमक डालेंगे हम अब इसमें दो टेबल स्पून रेट चिली पाउडर डालेंगे अगर आपको मिर्च खाना बिलकुल पसंद नहीं है तो आप इसमें कम भी डाल सकते हैं अब हम इसमें एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे एक टेबल स्पून काली मुच पाउडर डालेंगे दो टेबल स्पून तंदूरी मसाला डालेंगे और आधे निम्बू का रस डाल देंगे एक बड़ा चम्मच रिफाइन ओईल डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आदा गंटा मेरिनेट होने के लिए रख देंगे अब इसे डीफ फ्राइ कर देंगे स्लो फ्लेम पर दस से पंदरा मिनिट ये रेडी है हमारे फिश फ्राइ कर देंगे कर देंगे झाल झाल